विल्कम बैक वन्स अगेन नोकरिकवाई.com ओफिसियल यूटूब चैनल सो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टीचर्स के पदो पर आचुकी साल 2022 की नई सीधी भरती के बारे में जहां पर आप सभी के लिए कुल 32,000 पदो पर भरतीयों के ओफिसियल नोटिविकेशन के साथ-साथ ओनलाइन फोरम भरने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिये गए हैं दोस्तो अगर आप लोग भी सरकारी स्कूल के अंदर कक्षा एक से लेकर कक्षा नववी तक के छोटे बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं टीचिंग जॉब में इंटरेश्टेड हैं आपका सपना है टीचर बनने का तो आप सभी के लिए बहुत ही सुनहरा मोका आचुका है अगर आप लोग अभी तक इंतजार कर रहे थे टीचर की वेकेंसीज का तो आपको बता दें कि 32,000 पदों पर टीचर की रिक्यूटमेंट आ चुकी है आगे आपको जानकारी दी जाएगी कैसे आप लोग नोडिविकेशन को डाउनलोड करेंगे कैसे आप लोग घर बेटे अपने मुवाइल फोन से ओनलाइन फोरम भरेंगे वो भी बिना किसी एक्ष्टा चार्जस के नॉर्मल सुल्क पर आप सभी को पूरी की पूरी इन्फोर्मेशन प्रोवाइड करा जाएगी आप सभी से बस एक छूटी से रिक्वेश्ट होगी कि अगर आप लोग दिल से इंटरेस्टेड हैं तो आज की स्पीडों को बीना कहीं इसकी किये आगे बढ़ाए पूरी आकरी तक जरूर देखेगा और इंडिया लेवल की जौब आ चुकी है आप लोग भारत के किसी भी राजय से अपलाई कर सकते हैं इसलिए आपको एक बार आवेदन जरूर करना है सेलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा सलेवस क्या रहेगा और आपकी एज क्या रहेगी और यहाँ पर इंपोर्टेंट डेट के बारे में बात करें तो 9 फरवरी 2022 तक का समय दिया गया है आपको आवेदन करने का तो इसके अंदर ही आपको आवेदन करना है ताकि आप लोग सर्वर जाने से पहले अपलाई कर सकें और अपनी मन पसंद एक अच्छी सी पोश्ट पर जॉब पा सकें अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी के अभी एक लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोडिविकेशन को आउन करना बिल्कुल भी मिस मत करेगा दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी को इस विकंसी के बारे में कुछ खास जानकारी देना चाहूंगा जिसके बारे में आप सभी को पता होना चाहिए तो पहली और सबसे में बड़ी बात है कि आपको टोटल 32,000 पदों पर भरतियों के नोडिविकेशन देखने को मिलेंगे चार अलग-अलग नोडिविकेशन है चारों को मैं उपन करूंगा और आपको पूरी जानकारी दिखाऊंगा बस आप लोग वीडियो को आकरी तक देखेगा इसके लाबा और इंडिया लेवल की जौब आ चुकी है यानि कि आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं इसके अलाबा यहाँ पर मेल एंड फी मेल आनी की महिला और पुरुस दोनों के टिगरी के केंडिडेट आप एदन कर पाएंगे बिना किसी प्रॉबलम के साथ यसाथ आपको बेतन भी 30 से 40,000 रुपाई स्टार्टिंग कर दिया जाएगा काफी अच्छा बेतन रहेगा अपलीकेशन फीस काफी नॉर्मल सा है बाकी अगर एजुकेशन की बात करें तो काफी सारी डीटेल में जानकारी आपको नोडिवीकेशन में प्रॉआइड कराई गई है इसके बारे में आगे बात करेंगे आपकी जो एज है वो कम से कम 18 और अधिक से दिक 40 साल की होने चाहिए और अगर आप लोग 40 साल से उपर हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि कौन सी केटेगरी में हैं आपको एज में रिलेक्सेशन भी मिल सकता है अगर आप लोग OVC, SCHT, PWS या फिर किसी और केटेगरी के केंडिडेट हुए तो सारी की सारी जानकारी को डीटेल में देखने के लिए आप लोग बने दिएगा चले सबसे पहले नोडिवीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेते हैं तो दोस्तो हमारा पहला नोडिवीकेशन ओपन हो चुका है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अध्यापक लेवल प्रथम कक्षा एक से पांच के पदों पर सीधी भरती यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो पदनेम है अध्यापक लेवल कर रहेगा और आपको बता दे कि इसके अंतरगत आपको कक्षा एक से लेकर कक्षा पांच तक के छोटे बच्चों को पढ़ाना होगा यह पहला नोडिवीकेशन है इसके अंदर आपको टोटल 11,940 विकेंसी देखने को मिलेंगी और आपको बता दे कि आवेदन करने की डेट यहाँ पे क्या रहेगी तो ऑनलाइन आवेदन करने की जो डेट है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दस एक दो जार बाईस यानिकी दस जनवरी से लेकर नो दो जार बाईस यानिकी नो फर्वधी के रात के बारा बै तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे इसके अलाबा यहाँ पे अभ्यारती होत्य सामान निर्देश भी दिये गए हैं इनको आप लोग डीटेल में देख सकते हैं मैं आखरी में बताऊंगा कि आपको डाउनलोड कैसे करना नोडिवी केसन क्योंकि चार नोडिवी केसन है और यहाँ पे बात करें अगर आवेदन सुल की काफी नॉर्मल सा है अगर आप लोग जर्नल हैं तो 100 रुपए और अगर आप लोग OVC हैं तो 70 रुपए और SC, HD के लिए 60-60 रुपए यहाँ पे तो रखा गया है तो काफी नॉर्मल सी सुल के अंदर आप लोग इस फॉरम को भर पाएंगे यह पहला notification है जो total आपको 16 पेंजों का देखने को मिलेगा चले मैं दूसरा notification ओपन करके आपको दिखा रेता हूँ तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा notification भी open हो चुका है जो की TSP एरिया के लिए है और यहाँ पे भी आपको अध्यापक लेवल प्रथम भी देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको कक्छा एक से कक्छा पांस तक के छोटे बच्चों को यहाँ पे पढ़ाना होगा टोटल अम्बर वेकेंसी की बात करें यहाँ पे आपको 3560 मिलेंगी और इंपोर्टेंट डेट की बात करें तो सेम यहाँ पे भी आपको दस एक दो जार बाइस से लेकर नो दो जार बाइस यानि की दस जनवरी से लेकर नो फर्वरी तक का समय दिया गया है आवीदन करने के लिए इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे सेम नोडिविकेसन है यह 15 पेजो का नोडिविकेसन है अपली केसन फीस यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं जर्नल के लिए 100, OVC के लिए 70, SCHT के लिए 60-60 रुपए यहाँ पे रखा गया है इसके बाद आवेदन कैसे करना इसके बारे में आपको एक बीडिव मिलेगी बस आप लोग बीडिव में बने दियेगा चले तीसा नोडिविकेसन ओपन कर लेते हैं तो दोस्तों हमारा तीसा नोडिविकेसन भी ओपन हो चुका है जो की अध्यापक लेवल दृती है यानि कि यहाँ पे कक्छा 6 से लेकर कक्छा 8 तक के छोटे बच्चों को पढ़ाना होगा जो दो नोडिविकेसन इससे पहले हमने देखे उसमें कक्छा 1 से कक्छा 5 तक था और यह कक्छा 6 से कक्छा 8 तक के छोटे बच्चों को पढ़ाने का है इसके अंदर आपको कई लेंगेज मिल जाएंगी जिसके अंदर आपको टोटल 13,865 नंबर अवेकेंसी देखने को मिल नीथ है तो आपको इनको चेक करके रखना है साथ में यहां पर देखे ऑनलाइन आवेदन करने की जो डेट है सेम है 10-1222 यानिकी 10 जनवरी से लेकर 9-2222 यानिकी 9 फरवरी तक का और अगर अपलीकेसन फीस की बात करें तो यहां पर भी आपको जर्नल का 100, 20C का 70 और 60 पर तक देखने को मिल जाएगा ओनलाइन आवेदन करने की प्रोसेस यहां पर सेम होने वाली है चलिए आखरी और चोथे नंबर नोडिकेसन को उपन करते हैं और उसके बाद आपको ओफीसल वेपसाइट पे ले चलके जनकारी दे देते हैं तो दोस्तों हमारा आखरी और चोथा नोडिकेसन भी ओपन हो चुका है यहां पर आपको अध्यापक लेवल देती देखने को मिलेगा जहां पर आपको कक्छा 6 से लेकर कक्छा 8 तक के छोटे बच्चों को पढ़ाना होगा यहां पर आने के बाद देख पाएंगे टोटल अंबर विकेंसी 2635 है और यहां पर भी आपको अंग्रेजी, हिंदी, संस्कित, उर्दू, समाजिक, अध्यन, बिक्जान, गडित सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे इसके बाद आवेदन करने की डेट यहां पर भी आपको सेम ही मिलेगी 10 जनवरी से लेकर 9 फरवरी की और अप्लिकेशन फीस की बात करें तो भी यहां पर सेम ही रहेगा इसके बाद हम बात करते हैं कि आपको आवेदन कैसे करना होगा इसके लिए चलना होगा ओफिसल वेपसाइट पर तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करें टीचर्स भरती के बारे में जहां पर आप सभी के लिए टोटल 32,000 पदो पर भरतियों के ऑफिसल नोडिविकेशन के साथ साथ ऑनलाइन फॉरम भरने के लिंक भी एक्टिवेट कर दिये गए हैं आपको मैंने दिखाया दो नोडिविकेशन जिसमें आपको कक्छा एक से लेकर कक्छा पाचवी तक के छोटे बच्चों को पढ़ाना होगा और दो दो अलग नोडिविकेशन मैंने दिखाया उसके अंदर कक्छा छे से लेकर कक्छा आठवी तक के बच्चों को पढ़ाना सब्जेक्ट मैंने बता दिया है बेतन की बात करें तो अलग अलग रहेगा लेकिन यहाप लमसम में बात करें तो 40,000 रुपए तक आपको बेतन मिलेगा मेल एंडफी मेल यानिकी महिला और पुरुस दोनों के टिगरी के केंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और इंडिया लेवल की जाब आ चुकी है आप लोग भारत के किसी भी राज़ से आवेदन करने के लिए एलेजबल होने वाले हैं इसके बाद यहाँ पे आपको बता दे कि आपको आवेदन करने का 10 फरवरी sorry यहाँ पे थोड़ा सा मिश्टेक है आपको 9 फरवरी 2022 तक कर समय दिया गया है आवेदन करने के लिए आप लोगों के पास अभी काफी टाइम है 10 जनवरी 2022 से इस्टार्ट होने वाला है आपको बता दे कि जो आपकी एज है वो कम से कम 18 और अधिक से दिक 40 साल की होने चाहिए सीधी भरती है और All India Level की जवाब है यानि कि आप लोग भारत के किसी विदाजस से आवेदन करने के लिए लेजबल होने वाले है चले चलते हैं आज के अपने में टॉपिक और ओफिसल वेप साइट पर दोस्तों आपको आवेदन करने का नोडिपिकेशन डाउनलोड करने का और बाकी सारी डीटेल में जानकारी देखने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूँगा तो क्लिक करके इस पेंच पे आप आएंगे यहां पर आने के बाद आपको स्कॉल करना है नीचे आना है आप लोग देख पाएंगे टीचर रिक्यूटमेंट है 2022 के लिए और यहां पे आपको 32,000 पोश्ट वेकेंसी के लिए आपको आवीदन करने होंगे अधिक ज्यानकारी के लिए आप लोग लिंक वर्किंग.org की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं टोटल अमर वेकेंसी की बात करें तो आपको 32,000 पोश्ट मिलेंगी जहां पे आपको टीचर की वेकेंसी देखने को मिलेंगी अपलाई डेट की बात करें तो 10 जनवरी 2022 से लेकर 9 फरवरी 2022 तक आप लोग आवीदन कर पाएंगे और यहां पे जो आपकी एज है वो कम से कम 18 और अधिक से धिक 40 साल की रहेगी इसके लाबा आपको एज में रिलेक्सेशन भी दिया जाएगा अपलीकेशन फीस काफी नॉर्मल से है जो की मैंने नोडीकेशन में अल्रेडी जानकारी दे दी है इसके बाद यहां से नीचे आएंगे आपको ओगनाजेशन मिल जाएगा और इसके बाद यहां पे वेकेंसी डिस्टिबूशन है यानि की आप लोग कौन कौन से राजों से अपलाई कर सकते हैं लिश्ट आपके सामने हैं आप लोग चेकाउट कर सकते हैं दे निया से नीचे आएंगे बेतन है बेतन आपको इनके रूल के हिसाब से दिया जाएगा एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन के अंदर आपका यहां पे 10-12 ग्रेजुएट लेबल कर रहेगा साथ में आपे 9-12 तक का समय है और आपका जो यहां पे चेन है वो एक्जाम के बेस्ट पे होने वाला है इसके बाद आपको सारे के सारे important links मिल जाएंगे आपको बता दे कि 10-12 जनवरी 2022 से forum भरे जाने सुरू होने वाले हैं अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपको आवेदन करने के बारे में पूरी जानकारी दूँ तो इस वीडियो के लिए 300 लाइक का target है जितना जल्दी complete करेंगे आपको आवेदन करने की वीडियो उतना जल्दी provide कराए जाएगी मिलते हैं अगली update के साथ next वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद